सरुकार विभाग से जुड़ा प्रस्ताव भी पास हो गया है तो आपको बता दे चले कि आज योग्या अदितनाथ की एक एहम कैबिनेट बैठक होनी थी जो अब समाप्त हो चुकी है इस दोरान कुल 17 प्रस्ताव ऐसे हैं जिस पर इस बैठक में मुहर लगाए गया है और योगिक व अपने दूसरे कारकाल में ही 100 दिनों का एजंडा लेकर लगातार शपत ग्रहन करने के बाद से ही कार करते हुए नजर आ रहे हैं लगातार सीम योग्या अदितनाथ और उनके तमाम निता जो है वो जमीनी स्तर पर जाकर जो भी वहां की विवस्ता है उसका जायजा ले रह लगात हुई इस दौरान बैटेक में कुल 17 प्रस्ताव पर मोहर लगा दी गई है तबादला नीती पर भी क्याबिनेट ने मोहर लगाई है इस खबर पर जादा जानकारी के लिए लखनाओ से हमारे समवाद दाता सागर थापा जुर चिक है सागर थापा देखा जाया तो आज प्रदेश की राजधानी लखनाओ में एहम एक क्याबिनेट बैटक थी इस दौरान 17 प्रस्तावों पर मोहर लगा दी गई है तो उन 17 प्रस्ताव कौन कौन से हैं जिन पर मोहर लगाई गई है हम अपने समवाद दाता से दुबारा संपरक साथने का प्रयास करेंगे तो आज सीम योगी के एक एहम क्याबिनेट बैठक हुई इस दौरान 17 प्रस्ताव ऐसे थे जिन पर मोहर लगाई गई है दूसरे कारकाल में ही प्रदेश के कायकल्प करने का सपना लिए सीम योगी आदितनाथ अपने मंत्रियों के साथ लगातार काम करते हुए नजर आ रहे हैं यही वज़ा है कि जो सीम योगी है वो अपने नेताओं के साथ जमीनी स्तर पर पूरी तरह से उतर चुके हैं यही वज़ा है कि लगातार क्याबिनेट बैठक सीम योगी आदेतनाद द्वारा की जादी है वही आज एक एहम बैठक भी सीम योगी आदेतनाद के ध्यक्षिता में होई इस दौरान कुल 17 प्रस्तावों पर मोहर लगाई गई है इस खबर पर जादा जानकारी के लिए एक बार फिर से सागर्थापा हमारे समवाद दाता हमारे साथ जुर चुके है सागर्थापा आज सीम योगी के एक एहम कैबिनेट बैठक होई इस दौरान कुल 17 प्रस्तावों पर मोहर लगा दी गई है तो वो 17 प्रस्ताव कौन से हैं जिनने पास किया गया देखे कुल्मिला कि आपको बता दू कि योगी कैबिनेट की आज बैठक होई थी जिसमें 52 मंत्री मौजूद थे सुबह बारा बजे से बैठक शुरुवात हुई है और तक्रीबर ने साले चार बजे संपन हुई उसमें तमाम ऐसे पस्तावों पर मोहर लगी शिक्षा है बेसिक विभाग है इस्थाम ब्यूटी है और तबादला नीटी इन सब बड़े-बड़े फैसलों पर मोहर आपको बताता चलूँ कि जो चुनाओ हुए थे 2022 के विदान सब्सक्राइब कहीं न कहीं आमादी पार्टी से लेकर समाजवादी पार्टी अखलेश यादव से लिकर तमाम जो है अर्विन के इज्रिवाल से लेकर बड़े-बड़े दिगजनेता भारती जनता पार्टी को एक बड़े मुद्दे पर घेरने की नीती बना रहे थे और सबसे बड़ा मुद्दा बेसिक शिक्सा विभाग भी था जिसमें अब सरकार ने एक नीती बनाई है और यह उमीद की जा सकती है कि जो भी बेसिक शिक्सा विभाग की जो कमिया है अब गुडवत्ता में बदले गए जिन पर जनता की निगाहे टिकी होई थी जानने और उसे समझने में परकने में तो सरकार ने हर वो मुद्धे पर ध्यान दिया है जिसे आम आदमी एपने जीवन में चाहता है जीवन में जाएं कि इस बैठा के जरीए जो सीम योगी ने सौ दिनों का एजंडर तैक्या था प्रदेश का कायकल्प करने के लिए उस पर काम करती हुई नजर आ रही है कि आदे कि सभी मंत्रियों को अपने जीले की अपने पर जमिदारी दी गई थी और सभी को सो दिनों का खाका तयार करने को दिया गया था तो वह खाका भी आज था सीम योगी के सामने मंत्रियों ने पेश किया है और कहीं न खीया आपको बताता चलू कि जो मन्तरीों के पेश किया है 我नीक सियम योगी के सामने व IM रिजल्ट लगबग positive ही आया है क्योंकि कहीं नहों आपको भी लगता है और समाझ को भी लगता है कि BJP काम कर रही है तो इसी वज़े से जो मंत्री हैं उन्होंने खाका बेश किया और कहीं न कहीं इस रिजल्ट में पॉजिटिव उत रहे हैं और साथ ही आपको बताता चलू कि योगी कैबिनेट की जो बैठक हुई थी उसमें प्रस्ताओं तो सारे पास हुए हैं अब मोहरी भी लग चुकी है सबसे बड़ा परस्ताओं ये भी था इन तीन परसाओं को सबसे ज्ञान दिया गया था जो एक तबादला नीटी होती हैं बेसिक शिक्षा बिवाग की ज़ों जरूरते होती हैं तमाम जो मुलबुस विदाएं होती उन पर ध्यां दिया गया और इस काम कर रही सरकार और आ लगा दिया गया है तो इससे क्या कुछ फाइदा देखने को मिलेगा और यह सब चीजे कूरी तरह से बंद होती नजर आ रही है जबकि 2024 में लोग सभा का भी चुनाव है तो क्या यह माना जाए कि इस बैठक में 2024 और निकाय चुनाव को भी साधनी का प्रयास किया गया है अबदे कि मानी वी बात है कि कोई सरकार अगर आती है वो सबस्क्राइब रहती है PRESTeCl अगर हमें हैं तो हम आने वाले 50 साल याने वाले कई दस्कों तक अपने चेतर की अपने जिला की अपने राज की सेवा करें और जनता कोुए अबिक्ष त्थ कमन धा बारें तो कहीन हं तो एधार करी नीती यह नई उमागाएगी और लोगों में एक नई नीतियां दिखने को मिलेगी तो बीजेपी लगतार इस नीतियों पे काम कर रही है और बीजेपी का साथ सब पहना है यह अगर वह हम नीतियों को लाएंगे समक्ष जंता के सामने तो जंता हमें अटोमाटिक लिए अपने आपई चुन कर लाईगी और सक्ता पर दुबारा से काबिश करेगी तो 2024 और जो निकाय चुना है उस पर काफी फरक पढ़ने वाला इन सब चीजों को लेकर देखने के लिए तो अभी आपने सुना किस तरह से हमारे समवाद आता ने जो आज सीम योगिया अधितनात की 70 प्रस्ताव को पास किया है उसको लेकर एक एहम जानकारी हमारे साथ सांजा की बेरोजगारी के मुद्दे पर विपक्ष लगातार केंद और प्रदेश की सरकार को घेड़ती हुई नजर आती है और विपक्षी लगातार सरकार पर हमलावर हो रहे हैं इसे बीच योगिस सरकार के वित् प्रदेश पुलिस में जल्द ही 40,000 पदों पर भरती होगी वित्तमंत्री ने ट्वीट कर इसका एलान किया है कि यूपे पुलिस में जल्द ही 40,000 पदों पर भरती होगी चैन बोर्ट से भरती के लिए मंजूरी भी मिली है तो यानि ये कहा जाए कि अब प्रदेश के जो 40,000 पदों पर भरती होगी तो ये एक बड़ी ख़बर इस वक्त प्रदेश के युवाओं के लिए निकल के सामने आ रही है साथ ही चैन बोर्ट से भरती को लेकर मंजूरी भी प्राप्त हो गई है जिसकी जानकारी वित्तमंत्री सुरेश खन्ना ने ट्वीट करते हुए सभी युवाओं के साथ साज़ा की है और आप इस वक्त प्राइम ट्रीवी की टेलविजन स्क्रीन पर उनका ट्वीट भी देख सकते हैं कि किस तरह से उन्होंने एक ट्वीट करते हुए प्रदेश के युवाओं को सौगात दी है प्रदेश के युवाओं में एक जोश भर दि क्या होंगी जी हाँ एक बड़ी ख़बर इस वक्त आपको हम बता रहे हैं जहां प्रदेश में युवाव के लिए वित्तमंत्री सुरेश खन्ना एक नई सौगात लेके आए हैं इस ख़बर पर जादा जानकारी के लिए लखनाउ से हमारे सम्वाद दाता विभांशु जो च इसके अंदर में यूपी पुलिस के तमाम जो भरतिया होती है ऐसे चुछात्र है जो ऐसे अभियर्थी हैं उनके लिए बेहत खुसी का दिन है आज क्योंकि आपको बताएं कि उत्तव प्देश में चालीस हजार यूपी पुलिस के अंदर में भरतिया आने वाली है जल्द साथ है उत्तर प्देश सरकार के वित्य मंत्री ने इसके ट्वीट करके जानकारी दी वही है मुस्कान आपको बता दे कि खास करके अब देखा जाए तो चालीस हजार विक्त पदे जिस पर विपक्ष कही ना कहीं सवाल उठाते हुए बिधान सवाच नाओं में दिखा उस उसमें जल्द ही भरती की जाएगी वहीं आपको बताएं कि अब देखने वाली बात यह होगी कि चालीस हजार जो भरती की बात कहीं जा रही है यह कब की जाएगी और किसे आधार पे की जाएगी वहीं आपको बताएं कि उत्तर प्देश में पीएसी के अंदर में 8540 भरति कि जाएंगी तो कुल मिला कि अगर देखा जाए तो 40,000 जो पुलिस कव्मियों की नई भरती आई है इससे उत्तव वदेश के अंदर में जो पुलिस की तयारी कर रही उपी पुलिस में जाने के अर्मान रखते हैं उनके लिए बेहद खुसी का पल है और खास कर देखा जाए बैठेते की जल्दी भरती की जाए मगर सरकार की तरफ से आज है कैबिनेट की बैठक की गई उसमें तमाम पस्ताओं को पारित किया गया वहीं सरकार की तरफ से अब कहा जा रहा है कि 40,000 भरतियां की जाएंगी तो युवाओ के अंदर एक खास बेहत तवीकी का उमंग दे दिया है कि जी बुसकान देखा जया तो चुनाओ के अंदर में जब रिधान सबाके चुनाओं तो विपक्ष रोजगार को लेकर कहीं ना कहीं सरकार को घेरते हुए ने जगाया वहीं आपको बताए कि सरकार ने अपने मैनिफेस्टों में जो तमाम वादे किये हैं उसी क् पूरा करने का काम किया जा रहा है तो कहीं ना कहीं विपक्ष इससे अब जो सवाल उठा रहा है उठा रहा था तो यह के जो अगर देखा जाए तो लोक्तंत में पक्ष विपक्ष का जो काम है वो पूरी बैतर धंग से चुनाओं के अंदर में दिखा साथी साथ अभी 40,000 जो भरती की जारी है इसके युवाओं को जो आसा पेट साथी तो उनको बेहद खुसी के दिन है और साती साथ विपक्ष के मुपर भारती जनता पार्टी की तरब से नुक्ति का घोशना करके विपक्ष के मुपर ताला लगाने का काम किया गया है तो अब देखने वाल यह होगी कि कब यह भरती शुब होती है मुपर करिया के लिए अब जो भरती बोर्ड है उसको भी सुचना चली गही है कि भरती शुब की जैसके आने वाले दिनों बहरती सुब होजाена विभांशों का देखा जो है तो पीते दिनों जो एसाई की परेक्षा हुई थी उसमें घोटाले की खबरे सामने आ रही थी ऐसे में अब चालीस हजार नई भर्तियों को लेकर वित्म वंत्री ने ट्वीट किया है किस तरह से देखते हैं आप इसे अगर्ण कर देखा जाये तो जो पिछले दिनों ब्यासाई की भरती हुई इसमें घोटाले की बात कही गई थी तो इसी क्रम में आपको बताएं कि इस बार का जो भर्ती होगा उसमें साफ तो पर पारदर्शिता के साथ सरकार की तरुप से कहा गया है कि पारदर्शिता के के जो अभीयरती हैं जो काभियोरति हैं उनको भरती किया जाएगा इसमें चैन करने के लिए नेक मंडलों में यूपी इसके जो तमाम जो भरती बोर्ड के सदस्य है और उनके अधे तमाम कमचारी उनकी तरफ से सीविव लगाए जाएंगे सीविव के माध्यम से जो लिखी तरों में जो हेल्थ है तमाम जो फिजिकल एक्जाम होते हैं उसको पास करने के बाद शात्रों को नियुक्ति मिलेगी तो माना यह जा रहा है कि साल के अंत तक यह नियुक्ति हो सकती है बगर देखना लिबात होगी कि इसका जो असर है वो निकाय चुनाव पे कितना पड़ता है क्योंकि साल के अंत में निकाय चुनाव भी है और सरकार की तरब से अगर देखा जीए के योगी सरकार टूपॉइन जीवों की यह पहली न्यूक्ति होगी और पहली भरती होगी और सरकार को जैसे यूपी पुलिस के बारे में सोच कर और भरती के लिए 40,000 रिक्त पदों पर एलान किया गया है तो आने जो विभाग है उसमें भी एलान करने की जरुवत है जी मुस्कान यानि कि भी भांचू ये कहा जाए कि अभी जो भाचपस सरकार द्वारा जो ये भरतिया नहीं निकाली जा रही है कहीं न कहीं इसको निकाय चुनाओ से जोड़ते हुए देखा जाए जी अगर देखे तो चुनाओ के थीक पहले इस सथारी की नुक्तिया आ रही है तो कहीं न कहीं इसका चुनाओ के अंदर में होता है तो कोई भी एलान किये जाते है या भरति की जाती है तो उसका सीधा अलाव जो 17 पार्टी हो उसको मिलता हुआ है कर देखे तो अभी 24 की जो चुनाव है जिसको लोगसभा के चुनाव के लिए के पूरे सभी पार्टिया निगाहे लगाई बैठी है तो उसी क्रव में भारती जनता पार्टी की तरब से निकाय चुनाव कोने कर कही ना कही तैयारी की जारी है साथ ही साथ है अब नियुक्ति की बात कही जारी है तो भरती के माध्यम से अब अले जो अभी अर्थी है उनकी भी आस्ता पर एक साय लगी हुई है और निकाय चुनाव से ठीक पहले इसकी नियुक्ति हो जाएगी तो कहीं ना कहीं इसके युवा जो है प्रदेश का वह प्रफुलित नजर आएगा जे पर हमारे साथ जुड़ने के लिए तो अभी आपने देखा कि प्रदेश की राजज़ानी लखनाव से एक बड़ी खबर इस वक्त निकल के आ रही है जिससे कहीं ना कहीं युवाओं में खुशी देखने को मिल रही है कानपुरहिंसा मामले में पुलिस लगातार एक्शन ले रही है सूत्रो के अनुसार एटियस और एसाइटी की पूछताच में बड़ा खुलासा हुआ है जानकारी के मताबिक नए सड़क में उपद्रव कराने के लिए उन्नाव जिले से भारी भीड बुलाई गई थी सीडियार से कल मोबाईल नंबर भी निकाले गई और मास्टर माइंड जफर हयात ने बताया कि बिर्यानी की दुकान वाले फंडिंग करते थे शत्रु संपत्ती पर काबिस बाबा बिर्यानी के मालिक का भी इस दौरान इस मामले को लेकर नाम सामने आया है खुलासे में ये भी कहा गया कि राम जान की मंदे तोड़कर बिर्यानी की दुकान बनाई गई लगातार साथ घंटे तक मास्टर माइंड जफर हयात से बंद कमरे में पूछ ताच की गई तो आपको बताते हैं चले कि कानपुर में तीन जून को हुई हिंसा से लेकर आज तक लगातार पुलिस कई खुलासे कर रही है इस मामले को लेकर हर दिन कुछ ना कुछ नया खुलासा सामने आ रहा है जफर हाश्मी से पुलिस हर दिन लगातार पूछ ताच कर रही है वह जफर हाश्मी ने इस दौरान कई ऐसे एहम नाम लिये है जिसकी लगातार पुलिस जाच परताल करने में जुटी हुई है इस ख़बर पर जादा जानकारी के लिए कानपुर से हमारे समवादाता रिजवान जुर्चु कहा है रिजवान तीन जून से हुई हिंसा को लेकर आज तक पुलिस लगातार कोई नए खुलासे कर रहे है तो अभी तक इस मामले पर आपके पास क्या कुछ अबडेट है रिज आगे हिंसा वाले एरिये कौन से हैं और हम इस बात को दिखाएंगे भी और आपको भी बताते हैं कि हिंसा वाले चौराहे से लेकर वहां पर ये अपडेट सामने आई है कि अब तक उनके कड़ी भी रहे बिल्डर्स को में सीज़ हो चुकी और सूत्रों के माने तो बाबा बिर्याली वाले कहीं ना कहीं उसमें एहम रोल निकल कर आया है और कहीं ना कहीं कुछ बड़े बिल्डर भी सामने आएं और जो अब तक किसमें बड़ी कारवाई ये हुई है उसमें आपको बता दू अब तक किसमें बड़ी कारवाई में ये बात उसकी बहन के और राशन आपिस बहन का और लग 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 आपको पता जाओ तूसरों से ख़बर ये भी आ रही है कहीं ना कहीं जाच में रिबंड उसमें पापा प्याली बादे का नाम भी तो जागर की गया है तो इस दौरान कई बिल्डर्स के भी नाम सामने आए है तो क्या पुलिस ने उन अब जैसा पुमद बता दूसकर भी स्पील मकास पीज़ किये गते थाना अर्मर गंचेत की बड़ी कारवाई हुँ थी कहीं ना कहीं उनकर कनेक्शन बताय जा रहे हैं कि हयास दफराज की ये कहीं ना कहीं निकल कर सामने आए है उन दिल्डरों को स्पील पर उसकी का आई है तो हिंसा में लेकर लगातार पुलिस दौरा नए खुला से हो रहे है साथ ही अब ये भी एक नए ख़बर निकल के सामने आई जहां उपद्रव कराने के नाम पर उन्नाव से भीड बुलाई गई थी तो आखिरब उन उपद्रवियों की पहचान कैसे होगी जो उन् से आई थे अभी लगभग आपको बता दू कुछ बच्चे से कुछ नावालिक बच्चे से जिनका नाम तो नहीं आया पर कहीं नजर आए है तो परकासन लगातार कारवाई करती ही जा रही है और लगातार उते हैं अभी परकासन अमला मुझूद है और स्काली निगरानी अब विवस्ता हैं और कहीं न कहीं बच्चो को यह बता दें और स्कुलिस भावला यह निर्टोष पर कारवाई नहीं होगी यह हैं परकासन लेना चाहूंगे केस हिंसा को लेकर बाबा-वियानी के मालिक का भी नाम सामनी आये है तो क्या पुलिस तो उनके गिरफतारी कर ली है? दनेवादरिज़वान इस खबर पर हमारे साज जुनने के लिए तो कानलपूर नहीं क्यों किसा जुक्त कर लेकर लगातार पुलिस द्वारा नए खुलासे किया जारे हैं। ताबर तोर दो जून के बाद से हुई हिंसा कुले कर आज तक पुलिस द्वारा दंगायों के खिलाफ कारवाई की जा रही है राइपरेली के बिजलामाउ गाउं में मा और दो बच्चेयों का संदेगत परिस्तितियों में फासे के फंदे से शव लटकता हुआ मिला इस घटना से इलाके में हड़ कंप मच गया ग्रामीडों ने पुलिस को फोन पर सूचना दी वही मौके पर पहुचे पुलिस ने तीनों शवों को कबजे मिले कर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है वह इस मामले पर पुलिस का कहना है कि जाच रिपोर्ट आने के बाद ही मामले का खुलासा हो पाएगा कि आखिर ये मामला हथ्या का है या फिर आत्मत्या का है तो एक बड़ी खबर इस वक्त राय बरेली से निकल के सामने आ रही है जिससे पूरे इलाके में संसानी फैल गई है इस दोरान पुलिस द्वारा मा के साथ दो बच्चियों का शव बरामत क्या गया है जिसके सूचना ग्रामीडों ने पुलिस को फोन पर दी थी वही मौके पर पुलिस ने तीनों ही शवों को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है वही अब इस मामले पर पुलिस का कहना है कि जाज रिपोर्ट आने के बाद ही मामले में ये खुलासा हो पाएगा कि ये हत्या है या आत्म हत्या है तो आप तस्वीरे भी देख सकते हैं कि किस तरह से राइबरेली में ये खबर मिलने के बाद ही छेतर में संसनी फैल गई लोगों में दहशत का महौल देखने को मिल रहा है वही ये भी खबर निकल के सामने आ रही है कि जिस वक्त ये पूरा कांड हुआ उस दौरान जो कि पूरी घटना सामने निकल के आ रही है अज सुबह कुछना ये मिली है बिटाना गाउं में एक महिला ने जिसके मरे करें करीं साल की है उसने अपने दो बच्टों एक क्रीमर पास साल इसाल दोलो अचिया थी उसने पहले उनको कमरे के अंजर खुद को बंद करके किंदी से उनको लटकाया और फिर खुद भी उसने आपको उनको हैंक कर लिया इस तो भी आपने सुना की किस तरह से पुलिस द्वारा एक बयान भी दिया गया है कि ग्रामीरों की सूचना पर उनको ये जानकारी मिले जिसके बाद दुनों ने बिना ही देरी किये मौके पर स्वाटम के लिए भेज़ दिया है साथी मामले की जाच परताल में भी जुट गई है इस खबर पर जादा जानकारी के लिए राब रेली से हमारे समवादाता अज़ा प्रताब जुर चुके है अज़ा प्रताब राब रेली के बिचला माउस एक दिल दरा देने वाली घट इतना सामने आई जहां एक मा के समय तीन बच्चियों का शब बरामद हुआ है तो क्या कुछ अपडेट है इस मामले पर आपके पास हमारे समवादाता से हम दोबारा समपरक साथने का प्रियास करेंगे तो एक बड़ी खबर इस वक्त राइबरेली के बिचला माउस से निकल के सामने आ रही है जहां एक गाउ में माह और दो बच्चियों का संदेग परिस्तिती में फासे के फंदे से लटकता हुआ शब रा रामद हुआ है वह इस मामले पर पुलिस का कहना है कि रिपोर्ट आने के बाद ही यह पता चल पाएगा कि महिला द्वारा या अध्या की गई या फिर यह पूरा मामला हत्या का है इसको पर एक बार फिर से हमारे समवाद दाता रावरेली से आज़ा प्रताफ हमारे साथ जुर्चु कि है आज़ा प्रताफ रावरेली के बिचला मौ से एक दिल धरा देने वाली घटना सामने आई है तो क्या कुछ अपडेट है इस मामले पर आपके पास? जो बात की जाए तो जो महिला थी और दुबच्चे थे एक ही कमरे पर नीचे सोते थे देवरानी है जो उनकी रोसनी नाम की वो छट के उपर सो रही थी और जो जाड़ो लगा कर नीचे आई इन्होंने देखा कि जो है दरवाजा नहीं खुला है तब दरवाजा खुलाने का प्रियास किया लेकिन दरवाजा नहीं खुला तब दूसरा खोल के दूसरे कमरे से आके देखा तो पांचीपी के संदे पर तीनों एक ही रस्ती के सहारे चले पर लटके मिले जबकि इन्होंने पूलिस को सूचना देकर पूलिस को मौकर बुलाया गया है जो बात की जाए प्रियास कि तो लाइबली इस पी ने उन्होंने बताया कि जो है यह एक तरीक देखा जाए तो आत्महत्या कहला आ जा रहा है क्योंकि कहीं ने आत्महत्या की होगी तो इसकी कोई तो वजह निकल के अभी तक सामने आई होगी जी अगर बात की जाए इन लोग के तो यह ही कहा जा रहा है कि जो इनका कहना है कि पती जो है बाहर पंजा में रहते हैं जो कि दो महीने से लगा तार बही से रह रहा है इंसे संपर्क नहीं हो पा रहा था और जब भी संपर्क खुलता था थो थोड़ा सा बिवादी जो कि नाराज़ी देखा जाए वो दो बच्चे के भी जो फंदे से लटकने की बात सामने आ रहे हैं तो इन दोनों ही बच्चों कि उम्र तकरीबन कितनी बता ही जा रही होगी पुलिस का एक ही बयान है कि उनका कहना है कि कही न कहीं है जो आत्मात्या का कही जा रहा है क्योंकि पहली प्रत्मिक्ता उनकी यही कि मुवाइल जट कर लिया गया है मुवाइल से जो कुछ निकाल आएंगे उस पर कारवाई की जाएगी उसके बाद पीम के लिए जो भीजे गया है वो पीम होने के बाद भी पता चल जाएगा कि आगे इसके क्या है अजर पेताब अगर देखा जाया तो परिजनों को कुछ भी जब ऐसा होता है अगर कोई अनबन होती है तो इसके बारे में जानकारी जरूर होती है तो क्या जो यूवति के परिजन थे उनको जानकारी नहीं मिल पार है कि किस वज़े से महिला परेशान रही होगी या क्या कुछ वज़े है जो पती-पत्नी के बीच में अनबन रहा होगा इस मामले कुल करशे प्राइम टीवी के टीम यहां पहुंची और जानकरी लेना चाहा तो इस जानकरी इसलिए अनुफिक निकले और क्यों बता दे कि जब जब नीचे आई ज़ड़ो लगाने के लिए होई हैं उनकरी इस फिलहाल हमारे इस खास प्रोग्राम में इतना ही देश अप्रदेश के तमाम बड़ी और ताजा तरीन खबरो के लिए आप देखते रहेए प्राइंग टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार